बिहार में RJD में चार लाख नेताओं की का data leak होने का खबर है। बताया जा रहा है कि इनमें उनके नाम, पता, उम्र, मोबाइल नंबर जैसी पर्सनल जानकारी भी शामिल है। खबर है कि इन नेताओं को Jan Suraj पार्टी से फोन भी आ रहा है। अब तेजस्वी यादव ने मामले की जांच शुरू करवा दी है और पूरी पार्टी इसे तिलमिलाई हुई है। पूरी खबर आपको हम बताएंगे। स्वागत है आप सभी का The Bihar Top में। मेरा नाम उदीप तारन है। बिहार की सियासत से बड़ी खबर है। यूं कहें तो लालू यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल के लिए एक बड़ी मुसीबत खड़ी हो गई है। पार्टी के करीब चार लाख कार्यकर्ताओं, नेताओं का data leak हो गया है। इसमें उनके नाम, पते, उम्र, मोबाइल नंबर और राजनीतिक क्षेत्र जैसी कई निजी जानकारियां शामिल हैं। ये जानकारियां कैसे लीक हुई, किसने की और क्यों की है, पार्टी स्तर पर इसकी जांच की जा रही है। तेजस्वी यादव इस मामले को लेकर काफ़ी गंभीर भी हैं और खबर है कि वो गुस्से में भी हैं। जानकारी के अनुसार RJD के करीब चार लाख सक्रिय सदस्यों का पूरा डेटा पार्टी कार्यालय के कंप्यूटर में मौजूद था। इसमें राज्य के सभी पंचायतों के नेताओं की पूरी जानकारी दर्ज थी, लेकिन कहा जा रहा है कि यह सारा डेटा Jan Suraj पार्टी के कुछ लोगों के हाथ लग गया है, या यूं कहें कि Jan Suraj का जो IT cell है उसके हाथ ये तमाम डेटा लग चुके हैं। अब यह पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि यह data leak किसके जरिए हुआ, कौन पार्टी में इस तरीके से काम किया है, मतलब ये गलत काम किया गया है RJD के साथ। क्या पार्टी कार्यालय के में कंप्यूटर चलाने वाला कोई व्यक्ति, सोशल मीडिया प्रभारी या मुख्यालय का कोई व्यक्ति जिम्मेदार है? तेजस्वी यादव इसकी शिनाख्त कर रहे हैं। सभी के संपर्कों की जांच की जा रही है। इधर पार्टी ने इस data leak की जांच शुरू कर दी है। प्रदेश कार्यालय और तेजस्वी यादव के पुराने सरकारी कार्यालय यानी पांच देशरत्न मार्ग, इन दोनों जगहों से कैसे और किसने data leak किया इसकी जांच हो रही है। किसके हाथ और किन शर्तों पर यह data leak हुआ है इसे पता लगाने की कोशिश की जा रही है। तो समझिए, एक काफ़ी महत्वपूर्ण जो रिसोर्स होता है पार्टी का वो ये डेटा होता है जो लीक हो गया है। और सबसे बुरी खबर RJD के लिए है कि वो Jan Suraj के हाथ लग गया है। अब इस मसले पर RJD का कोई भी नेता कुछ भी खुलकर बात नहीं करना चाहता। मीडिया अगर पूछ भी रही है तो वो चुप्पी साध ले रहे हैं। अब देखिए, अगले साल बिहार में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। इसको देखते हुए राजद नेतृत्व ने इस मामले को गंभीरता से लिया है और इसकी जांच शुरू कर दी है। मिली जानकारी के मुताबिक RJD नेताओं के मोबाइल नंबर पर उनके पूरे पता और उम्र समेत पूरी जानकारी के साथ Jan Suraj पार्टी की तरफ से लगातार फोन आ रहे हैं और कई दिनों से ये फोन आ रहे थे, जिसमें उन्हें कई तरह के ऑफर दिए जा रहे हैं, बड़े-बड़े उनके सामने प्रस्ताव रखे जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि जब अधिकतर RJD नेताओं के पास ऐसे फोन आने लगे तब उन्हें data leak होने का शक हुआ।
पटना, समस्तीपुर, भागलपुर, आरा, अररिया जैसे कई जिलों से RJD नेतृत्व को अपने नेताओं से लगातार शिकायत मिल रही थी। उन्हें जनसुराज पार्टी की तरफ से कई तरह के बड़े ऑफर दिए जा रहे थे, प्रस्ताव भी दिए जा रहे थे। तो एक बड़ा हड़कंप जो है वो राष्ट्रीय जनता दल में इस वक्त मचा हुआ है। अगर आपको याद होगा तो RJD के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं जगदानंद सिंह, उन्होंने RJD के तमाम नेता और कार्यकर्ताओं को जनसुराज पार्टी में न शामिल होने की हिदायत भी दी थी। उन्होंने इस, इस विषय पर चिंता भी जताया था। देखिए, जनसुराज पार्टी बिहार में जब से लॉन्च हुई है तब से कई तरह के काम कर रही है। उसमें एक काम ये भी है कि अन्य बड़े राजनीतिक दलों के बड़े नेताओं को तोड़कर अपने साथ जोड़ना, इससे जनसुराज मजबूत होगी और शायद इसी काम में जनसुराज लगी हुई है। अब RJD के कई नेताओं को फोन जा रहे हैं, लगातार फोन जा रहे हैं, जिससे ये बात स्पष्ट तौर पर सामने आ गई है कि RJD के 4 लाख से अधिक नेताओं के data leak हो चुके हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया।